Hello dear students, most welcome to YouTube channel success world MCQ. तो चलिए आज हम लेकर आ चुके हैं Bihar Fireman Target Batch के लिए Special Class 24 को। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए जल्दी जल्दी से सभी लोग लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण क्या है? सेल, जल, हरा पौधा या डी सूर्य। चलिए फटाफट से लाइव चैट में आंसर करते जाएंगे। और बता दें ये special class only fireman GK पर फोकस कर रहा है, इसलिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए तो एक नंबर प्रश्न का राइट आंसर जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा हरा पौधा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, बिना दुर्ग का एकमात्र सिंधु नगर कौन है? चलिए फटाफट से आंसर कीजिए। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आपको हर रोज सेशन को अटेम्प्ट करना है, एक भी दिन आपको सेशन को छोड़ना नहीं है। और आपको टोटल 50 प्रश्न में से कम से कम 40 से 41 प्रश्न का सही सही जवाब करना है, तभी आपका सिलेक्शन संभव है। और अपना कमेंट बॉक्स में स्कोर जरूर देंगे कि अपना आपका कितना प्रश्न सही होता है। जी बिल्कुल याद रखिएगा, दूसरे का राइट आंसर जो भी सी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, चंद्रहुदड़ो हो जाएगा ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? चलिए फटाफट से आंसर कीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे ताकि आपसे आने वाले समय में बिहार फायरमैन से रिलेटेड एक भी अपडेट मिस ना हो। तो चलिए तीसरे का राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा, प्लाज्मा। ठीक है, क्या हो जाएगा? प्लाज्मा। पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? प्लाज्मा। यहाँ पे ना हो गया है, माँ होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, शिक्षा किस सूची का विषय है? फटाफट से आंसर करेंगे। चलिए आज हम कोई ऑप्शन नहीं बोलेंगे, आप लोग अपने से देख के फटाफट से लाइव में आंसर कीजिए ताकि क्लास जल्द से जल्द खत्म हो सके। जी बिल्कुल देखिएगा, चार का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, समवर्ती सूची। शिक्षा आपका समवर्ती सूची का विषय है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, रक्त के स्कंदन में कौन सा विटामिन मदद करता है? चलिए फटाफट से आंसर कीजिए। और अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे। टाइम सब जी बिल्कुल याद रखिएगा, पाँच का जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। रक्त के स्कंदन में विटामिन के मदद करता है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, लोकसभा में विपक्ष के प्रथम नेता कौन थे? बताएंगे जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा। जी आपको हर रोज सुबह सात बजे आना है। गुड मॉर्निंग आप सभी को, गुड मॉर्निंग। जी बिल्कुल याद रखिएगा, छः का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा। क्या जाएगा? राम सुभाग सिंह। ठीक है, यहाँ पे सुचाग लिखा गया है, क्या जाएगा? राम सुभाग सिंह। ये लोकसभा में विपक्ष के प्रथम नेता थे, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, भारत में स्थापित किया गया प्रथम राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान में रखना है। चलिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में पूछिए। जी बिल्कुल सात का राइट आंसर जो भी बच्चे ऑप्शन बी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। ठीक है, ये भारत में स्थापित किया गया प्रथम राष्ट्रीय पार्क है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, शरीर में ताप अस्थायी रखने वाली ग्रंथि कौन सी है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे और सभी के सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। सेशन में टोटल 50 प्रश्न को लिया गया है, तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। जी बिल्कुल आठ का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा। क्या हो जाएगा? हाइपोथैलेमस ग्रंथि, ये शरीर में ताप अस्थायी रखती है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत में प्रथम रमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता कौन है? चलिए ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आंसर की जल्दी से। टाइम्स अप। जी बिल्कुल नौ का राइट आंसर जो भी बच्चे लाइव चैट में डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, आचार्य विनोबा भावे। ये क्या थे? रमन मैग्सेसे पुरस्कार में प्रथम थे। ठीक है, भारत में प्रथम रमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है का नारा किसने दिया? इकबाल, रविन्द्रनाथ टैगोर, राम प्रसाद बिस्मिल या डी बाल गंगाधर तिलक ने? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। टाइम्स अप। जी बिल्कुल याद रखिएगा दस का जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है राम प्रसाद बिस्मिल। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, अंडमान निकोबार की राजधानी कहाँ है? पणजी, दमन द्वीप, पोर्ट ब्लेयर या डी कवरत्ती। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। टाइम्स अप। जी बिल्कुल याद रखिएगा ग्यारह का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, पोर्ट ब्लेयर। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, अर्धचालक का उदाहरण है क्या है? जिप्सम है, सिलिकॉन है, एल्यूमिनियम है या डी इनमें से कोई नहीं। चलिए फटाफट से आंसर करेंगे और सेशन के लास्ट में कमेंट में अपना स्कोर जरूर देंगे कि आपका कितना प्रश्न सही हुआ है। जी बिल्कुल बारह का राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा, सिलिकॉन। ये अर्धचालक का उदाहरण है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सिलिकॉन, बारह का बी। अगला प्रश्न है, रासायनिक धातु जस्ता का संकेत क्या होता है? ये थोड़ा सा इजी प्रश्न है, चलिए देखते हैं इसका कितना बच्चे सही जवाब करते हैं। सोच समझ के राइट आंसर कीजिएगा। आपको हर हाल में 40 प्रश्न का सही जवाब करना है। ठीक है, यानी कि 50 प्रश्न में से आपको हर हाल में जी बिल्कुल 50 प्रश्नों का सॉरी 40 प्रश्नों का सही जवाब करना है। 50 में 40 प्रश्न। जी बिल्कुल 13 का राइट आंसर ए के साथ रह जाएगा, जडन। रासायनिक धातु जो जस्ता है उनका संकेत क्या होता है? जेडन होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, शक संवत की शुरुआत किसने की थी? अशोक, बाबर, कनिष्क या डी बिंदुसार ने? टाइम्स अप। जी बिल्कुल याद रखिएगा चौदह का राइट आंसर जो बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, कनिष्क ने शुरुआत की थी। ठीक है, शक संवत की। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे।
टाइम सब। तो 15 का जो भी बच्चे लाइव चैट में बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में नाइट्रोजन गैस पाई जाती है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। जो भी ऑक्सीजन दे रहे हैं उनका बिल्कुल गलत आंसर है, ऑप्शन बी होगा नाइट्रोजन। अगला प्रश्न है, आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया या इनमें से कोई नहीं। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक कर देंगे। जी बिल्कुल 16 का राइट आंसर जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहा जाता है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, मनुष्य का रक्तचाप सामान्यतः कितना होता है? बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान में रखना है। चलिए फटाफट से आंसर कीजिए। टाइम सब। जी बिल्कुल याद रखिएगा 17 का जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। मनुष्य का जो रक्तचाप है, ब्लड प्रेशर उनका कितना होता है? तो याद रखिएगा 120/80, ठीक है, 120/80 होता है, इसको ध्यान में रखना है। चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मार्श गैस के रूप में किसे जाना जाता है? जी बार बार बोल रहे हैं आपको हर रोज सेशन को अटेम्प्ट करना है और वीडियो में आपको लास्ट तक बने रहना है। जी बिल्कुल याद रखिएगा 18 का राइट आंसर बी हो जाएगा, मीथेन। मार्श गैस के रूप में मीथेन को जाना जाता है, ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? Lord Ripon, Lord Chelmsford, Lord Elgin या इनमें से कोई नहीं। टाइम सब। जी बिल्कुल 19 का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, चावल को बार बार धोने से कौन से विटामिन निकल जाती है? चलिए आंसर कीजिए जल्दी से। जी good morning, good morning. Times up. तो 20 का राइट आंसर जो बच्चे ऑप्शन नंबर ए को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। चावल को बार बार धोने से विटामिन बी सिक्स निकल जाता है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, कौन सा अनुच्छेद ग्राम पंचायतों से संबंधित है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। टाइम सब। तो याद रखिएगा 21 का जो ये बच्चे लाइव चैट में क्या दे रहे हैं बी को बिल्कुल सही जवाब है, अनुच्छेद 40 इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, क्यूप्राइट किसका अयस्क है? प्रमुख अयस्क है, तांबा का, एल्युमिनियम का या लोहा का? टाइम सब। तो याद रखिएगा 22 का जो ये बच्चे ऑप्शन नंबर ए को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, क्यूप्राइट जो आपका ये तांबा का अयस्क है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जेनेवा, काहिरा, न्यूयॉर्क या डी वॉशिंगटन डीसी। जो भी पहली बार वीडियो को देख रहे हैं वो प्लीज उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेंगे ताकि आपसे बिहार फायरमैन से रिलेटेड एक भी अपडेट मिस ना हो। तो चलिए तेईस का राइट आंसर जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, विश्व बैंक का मुख्यालय आपका वॉशिंगटन डीसी है, डी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, औषधि का जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु, धन्वंतरी, चरक या डी इनमें से कोई नहीं।
टाइम्स अप जी बिल्कुल 24 का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, रक्त का पीएच मान कितना होता है? बताएंगे, ये काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। टाइम्स अप तो 25 का जो भी बच्चे लाइव चैट में डी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, रक्त का पीएच मान 7.4 होता है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, वायुमंडलीय दाब को किस यंत्र से मापा जाता है? चलिए काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। टाइम्स अप जी बिल्कुल याद रखिएगा 26 का जो भी बच्चे लाइव चैट में ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर यंत्र से मापा जाता है, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, कपास किससे प्राप्त होता है? चलिए फटाफट से आंसर करते जाएंगे। टाइम्स अप जी बिल्कुल याद रखिएगा, कपास जो है ये आपका किससे प्राप्त होता है? तो 27 का जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, ये बीज से प्राप्त होता है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, भारत के परिदृश्य में सबसे आखिरी में उभरने वाला धर्म कौन सा है? चलिए आंसर कीजिए जल्दी से। जी आपको सेशन के लास्ट में अपना स्कोर जरूर देना है कि आपने कितने क्वेश्चंस का सही सही जवाब किया है। जी बिल्कुल याद रखिएगा 28 का जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है सिख। याद रखिएगा भारत के परिदृश्य में सबसे आखिरी में उभरने वाला धर्म सिख धर्म है, ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है 28 का सी। अगला प्रश्न है, इंसुलिन किसके द्वारा स्रावित होता है? अग्नाशय, सैलेस्मिया, अबटू या डी इनमें से कोई नहीं। जबरदस्त प्रश्न है, इसको ध्यान में रखना है। टाइम्स अप जी बिल्कुल 29 का जो भी बच्चे ए को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है अग्नाशय हो जाएगा, अग्नाशय से इंसुलिन स्रावित होता है। अगला प्रश्न है, बॉक्साइट किसका अयस्क है? लोहा, यूरेनियम, तांबा या डी एल्यूमिनियम का? टाइम्स अप तो 30 का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा, एल्यूमिनियम का जो अयस्क है बॉक्साइट है, ठीक है। तो बॉक्साइट किसका अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का अयस्क है। अगला प्रश्न है, गीता रहस्य के लेखक कौन है? अबुल फजल, मैथिली शरण गुप्त, बाल गंगाधर तिलक या डी इनमें से कोई नहीं। टाइम्स अप तो 31 का राइट आंसर जो ये बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है, बाल गंगाधर तिलक। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक प्रसिद्ध पुस्तक है। चलिए फटाफट से आंसर करेंगे, और अगर आपको इस सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ सभी लोग दिल से सेशन को लाइक कर देंगे। जी 32 का राइट आंसर जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, त्रिपिटक प्रसिद्ध पुस्तक बौद्धों का है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा बाघ आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। टाइम्स अप तो 33 का जो ये बच्चे लाइव चैट में ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है जिम कॉर्बेट। तो भारत का सबसे बड़ा बाघ आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो जिम कॉर्बेट, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अच्छा हम आप लोग थोड़ा सा बताइए कि जिम कॉर्बेट जो नेशनल पार्क है ये किस राज्य में है? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे।
चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, यूरेनियम उत्पादन में अग्रणी देश कौन है? मैक्सिको, कनाडा, ब्राजील या डी अमेरिका। कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क किस राज्य में है। टाइम्स अप जी बिल्कुल चौंतीस का जो भी बच्चे लाइव चैट में बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। काफी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, यूरेनियम उत्पादन में अग्रणी देश कनाडा है। अगला प्रश्न है, महावीर को किस जगह निर्वाण प्राप्त हुआ था? कुशीनगर, सारनाथ, बोधगया, डी पावापुरी। चलिए जल्दी जल्दी बताएंगे। टाइम्स अप जी बिल्कुल याद रखिएगा पैंतीस का राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा, पावापुरी। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। क्या हो जाएगा पैंतीस का डी। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? टाइम्स अप। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा 1935 में। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 में हुई। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। क्या हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है छत्तीस सैंतीस नंबर, महात्मा गांधी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह कहाँ किया था? चलिए आंसर करेंगे जल्दी से, बिल्कुल भी देरी नहीं करेंगे, फटाफट से आंसर करते जाएंगे। टाइम्स अप। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा चंपारण। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। थोड़ा सा आप लोग बताएंगे कि ये चंपारण जो है किस राज्य में पड़ता है, इसका भी उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह चंपारण में किया था, लेकिन ये चंपारण है कहाँ पर, आपको कि, किस राज्य में चंपारण चंपारण है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, स्टैचू ऑफ लिबर्टी किस देश में है? अमेरिका, चीन, जापान या इनमें से कोई नहीं। जितने भी प्रश्न पूछते जा रहे हैं उनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। जी बिल्कुल अड़तीस का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। स्टैचू ऑफ लिबर्टी आपका कहाँ है? तो अमेरिका में है। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण कौन सी सीमा रेखा करती है? चलिए टाइम्स अप। तो उनचालीस का जो ये बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, रेड क्लिफ रेखा। अगला प्रश्न है, दांडी मार्च कहाँ से प्रारंभ हुआ? चलिए जल्दी जल्दी से आंसर करेंगे। टाइम्स अप। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो ये बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान में रखना है कि दांडी मार्च आपका साबरमती से प्रारंभ हुआ। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, सोना का रासायनिक संकेत क्या होता है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। ये भी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं कितने बच्चे सही जवाब करते हैं। जी बिल्कुल इकतालीस का जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर क्या दे रहे हैं डी को, उनका गलत है, बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है, ए यू हो जाएगा। ठीक है, तो सोना का रासायनिक संकेत क्या होता है? तो ए यू. इकतालीस का बी राइट आंसर है ए यू. फिर से बोल देते हैं ए यू, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, सोना का रासायनिक संकेत ए यू होता है। अगला प्रश्न है, सैन्य शासन का व्यवहार प्रथम बार भारत में किसने किया था? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे।
टाइम्स अप। तो इस प्रश्न का सही जवाब बयालीस का ए हो जाएगा, मराठों ने। ठीक है, सैन्य शासन का व्यवहार प्रथम बार भारत में मराठों ने किया था। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, कनिष्क का संबंध किस राजवंश से था? चलिए फटाफट आंसर करेंगे। बिल्कुल आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, दो मिनट की क्लास बची हुई है तो पूरा क्लास को देखकर जाएं। जी तैंतालीस का राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा, कुषाण। ठीक है, कनिष्क का संबंध किस राजवंश से था? तो कुषाण राजवंश से था। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? चलिए जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। टाइम सब जी बिल्कुल देखिएगा, चौवालीस का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, सासाराम में स्थित है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, चरक किसके प्रसिद्ध दरबारी वैद्य थे? टाइम सब तो पैंतालीस का राइट आंसर जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, कनिष्क। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, वंदे मातरम को किसने लिखा है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। और अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया तो प्लीज सभी लोग एक बार सेशन को लाइक कर देंगे। तो छियालीस का डी के साथ चला जाएगा, वंदे मातरम किसने लिखा है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? चलिए आंसर की जल्दी से। टाइम सब जी बिल्कुल सैंतालीस का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, फिल्म के क्षेत्र में। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष हुई? चलिए आंसर करेंगे और बताएंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की। जी इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर अड़तालीस का डी के साथ चला जाएगा। क्या जाएगा? रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे में हुई। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, संपत्ति को अधिकारों की सूची से किस संविधान संशोधन द्वारा हटाया गया? काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको विशेष रूप से ध्यान में रखना है। डबल स्टार इस पर लगा रहे हैं, इसको ध्यान में रखना है। ये प्रश्न आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछ सकते हैं। बताएंगे इसका राइट आंसर जल्दी से। टाइम्स अप। तो उनचास का राइट आंसर जो भी बच्चे ए को कर रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है चौवालीसवां संविधान संशोधन। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की सबसे निचली परत कहलाती है। क्या कहलाती है? बहिर्मंडल, समताप मंडल, क्षोभ मंडल या डी आयन मंडल। ये आज के सेशन का आखिरी प्रश्न है, तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो पचास का राइट आंसर किसके साथ चला जाएगा? सी के साथ चला जाएगा। याद रखिएगा वायुमंडल की सबसे निचली परत क्षोभ मंडल कहलाती है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। तो उम्मीद करेंगे आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर ये सेशन अच्छा लगा तो प्लीज सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं सात बजे नेक्स्ट सेशन के साथ।